हे गाइज वेलकम तो यह छोटी से एकसरसाइज आपके लिए इस एकसरसाइज में आपको करना क्या है एक function define करना है वो function as a input लेगा एक list और उस list में किसी भी data type की value store हो सकती है इस list में true, false, boolean types हो सकती है उस list में एक लिस्ट हो सकती है उस list में एक लिस्ट हो सकती है उस list में एक टूपल हो सकता है और उस list में कुछ numbers हो सकते हैं integer और floats आपको इस list में करना क्या है आपको इस list में से जो भी numbers है चाहे वो integer हो चाहे वो floating point number हो उन numbers की एक अलग list मनानी है और उस अलग list में वो number as a string होंगे वो numbers integer नहीं वो string data type में आपको change करके इसमें store कराने है I hope आप इसको करोगे मैं आपको एक hint देता हूँ आपको इस program में use करना पड़ेगा type function